तो next week Monday Night Raw का एपिसोड होने वाला है मेडिसिन स्क्वायर गार्डन के अंदर और ये होगा go home edition Summer Slam 2022 के लिए। लेकिन क्या ये रॉ का एपिसोड इतना बड़ा हो सकता है कि यहाँ पर रिटर्न हो जाए Fiend Bray Wyatt की? So hello everyone and welcome back to new video. देखो लगातार जब से वो जो एज का विजनेट प्रोमो या फिर जो WWE का विजनेट प्रोमो है वो आया है सामने, तब से बड़ा सवाल ये कि भाई क्या जो Fiend Bray Wyatt है वो भी वापस आने वाले हैं। लेकिन रिसेंटली मंडे नाइट रॉ से एक बड़ी स्पेकुलेशन ये क्या एज के साथ में फींड आने वाले हैं। रीजन उसका ये कि जो जजमेंट है उसके अंदर दो मेंबर है, वो है फिन बैलर और डेमियन प्रीस्ट। अब समर स्लैम की तरफ हम लोग अप्रोच कर रहे हैं तो क्या जो WWE है वो समर स्लैम को हाइप करने के लिए अचानक से Fiend Bray Wyatt को वापस ला सकती है? क्या एज के साथ में फींड आ सकता है, फिर अकेले फींड की वापसी हो सकती है अगले हफ्ते मंडे नाइट रॉ में या फिर नहीं? तो रिसेंटली जो मंडे नाइट रॉ के अंदर विजनेट प्रोमो आया था सामने, उसके अंदर मैंने ऐसी कुछ डिटेल्स यहाँ पर फाइनली निकाल डाली है जो कि मुझे ऐसा लग रहा है सफिशिएंट होगी ये पता करने के लिए कि कौन से सुपरस्टार की वापसी होने वाली है अगले हफ्ते मेडिसिन स्क्वायर गार्डन के अंदर। तो उसके बारे में डिस्कशन करने वाले। वैसे जो पूरी वीडियो है ये जस्ट मेरे ओपिनियन बेस होने वाली है और मैंने वीडियो बनाने के बारे में इसलिए सोचा क्योंकि लगातार बहुत से कमेंट्स आ रहे थे, भाई आपका क्या ओपिनियन है विजनेट प्रोमो को लेकर, वहां पर सेथ की फोटो दिखी, ऐसा हुआ वैसा हुआ। So without wasting any time let's begin this video. अच्छा पहले मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। रिसेंटली मंडे नाइट रॉ के अंदर विजनेट प्रोमो के तीन सुपरस्टार्स के रेफरेंस के बारे में हम देख रहे हैं। पहले रेफरेंस के अंदर जॉन सीना सबका रेफरेंस हुआ था, लेकिन इस वाले प्रोमो के अंदर तीन सुपरस्टार्स का रेफरेंस होता है। वो होते हैं the visionary, the revolutionary Seth freaking Rollins, जिनका हमें फोटो फ्रेम देखने के लिए मिला। दूसरे सुपरस्टार होते हैं the dead man, the phenom Undertaker. हमने अंडरटेकर का जो वास्ट टाइप है ना, जो कि पॉल बेरर हाथ में पकड़ के लाते थे, वो हमने देखा। प्लस हमने देखा 619 रे मिस्टीरियो का मास्क। तो चलो ये तो सुपरस्टार्स के रेफरेंस के बारे में बात होगी। अच्छा एक और पॉइंट था जहां पर लॉयल्टी वर्ड हमें दिखाया गया था, लेकिन वहां पर हसल लॉयल्टी रिस्पेक्ट नहीं था, वहां पर लॉयल्टी और लव लिखा था। तो पहले मुझे लगा जॉन सीना का रेफरेंस है, लेकिन एक्चुअल में जब लव देखा तो लगा ऐसा भाई ये जहां पर you know John Cena type का रेफरेंस कोई भी नहीं है। तीन सुपरस्टार्स का पर्टिकुलर रेफरेंस है, वो है Seth, the dead man, the phenom Undertaker and 619 Rey Mysterio. अच्छा अब बात करते हैं एज और फींड दोनों की हिस्ट्री के बारे में इन तीनों सुपरस्टार्स के साथ में। सेथ रॉलिंस के साथ में फींड की क्या हिस्ट्री रही है वो हम लोग जानते हैं। फायरफ्लाई फन हाउस के टाइम में हेल इन अ सेल मैच भी हुआ था, क्राउन ज्वेल के अंदर इनका मैच हुआ था और मेरे हिसाब से ओवरऑल इन दोनों के जो मैचेस है काफी सारे हुए थे फींड कैरेक्टर के और सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस के। लेकिन बड़ी बात ये उस time Seth Rollins baby face थे। अच्छा काफी सारे लोगों ने इस वाली फोटो को जो कि दिखाई जा रही है लगातार उसे फायरफ्लाई फन हाउस से कंपेयर किया था कि भाई सेथ रॉलिंस की ऐसी फोटो फायरफ्लाई फन हाउस में भी थी। लेकिन अगर आपने ध्यान दिया होगा ये वाली जो फोटो है विजनरी वाले कैरेक्टर की है, यहाँ पर आपको उनकी जो रेंडर दिखाई दे रही है फोटो के अंदर वो विजनरी वाले कैरेक्टर की है। लेकिन Fiend Bray Wyatt ने जब फ्यूड किया था सेथ के साथ में और उन्होंने जो फायरफ्लाई फन हाउस के बैकग्राउंड के अंदर सेथ की फोटो टांगी थी, वो फोटो थी उनकी बेबी फेस वाले कैरेक्टर की। तो कहीं ना कहीं फींड और Bray Wyatt या फिर सेथ रॉलिंस इन सबका जो रिश्ता नाता है वो काफी पुराना हो सकता है, लेकिन ये जो रेफरेंस है वो इस बार Fiend Bray Wyatt और सेथ की फ्यूड को लेकर तो नहीं है। अच्छा बात करूं एज के बारे में, एज और सेथ रॉलिंस की जो राइवलरी है वो रिसेंट टाइम में ही होती हुई नजर आती है और हम जानते हैं इस राइवलरी के अंदर किसकी विक्ट्री हुई थी।
काफी सारे लोगों ने अगर नोटिस किया होगा इस वाले वीडियो पैकेज के अंदर लगातार जो एज है या फिर जो भी पर्सन इसके अंदर दिखाया जा रहा है वो सेथ रॉलिंस की फोटो के ऊपर चल के जा रहा है, आगे पीछे हो रहा है उसके ऊपर, यानी कहीं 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 ना कहीं ये दिखाया जा रहा है कि इस बंदे ने क्रश करके रखा हुआ है सेथ रॉलिंस को। और अगर मैं इन दोनों की फ्यूड के बारे में बात करूं, समर स्लैम के अंदर किसकी विक्ट्री हुई, एज की विक्ट्री हुई। उसके बाद एक और बार फिर से मैच हुआ जो कि मेरे हिसाब से क्राउन ज्वेल के अंदर हुआ था ना, वही भाई सऊदी अरेबिया वाला जो भी वहां पर शो हुआ था, वहां पर भी किसकी विक्ट्री हुई, उस हेल इन सेल या फिर स्टील के मैच के अंदर विक्ट्री हुई वहां पर एज की। तो कहीं ना कहीं एज ये दिखाना चाह रहे हैं इस वाले वीडियो पैकेज के थ्रू कि भाई उन्होंने क्रश करके रखा है सेथ रॉलिंस को। अब बात आती है अंडरटेकर के बारे में। एज और अंडरटेकर का जो फ्यूड है वो भी WWE का एक हिस्टोरिक फ्यूड माना जाता है। ये काफी पुराना फ्यूड है, काफी इंस्टेंट क्लासिक फ्यूड है। और Bray वायट के साथ में हिस्ट्री अंडरटेकर की रही थी रेसलमेनिया 31 के दौरान, जहां पर जो अंडरटेकर और जो अपने Bray वायट है इन सब के बीच में हिस्ट्री कुछ इस तरीके से रही थी। Bray वायट लगातार कॉल आउट करते हुए नजर आ रहे थे अंडरटेकर को और फाइनली रेसलमेनिया 31 के अंदर मैच हुआ था और टेकर ने हरा दिया था Bray वायट को। कुल मिला के फींड की कोई भी हिस्ट्री नहीं है अंडरटेकर के साथ में, वो Bray वायट की हिस्ट्री थी। अच्छा, बात करते हैं रे मिस्टीरियो के बारे में। एज जहां तक मुझे ये लगता है Fiend Bray वायट और रे मिस्टीरियो की एज सच कोई भी राइवलरी, एज सच कोई भी बड़ा चीज नहीं हुई है जो कि मैं याद रखूं कि हाँ भाई इन दोनों के बीच में वो चीज हुई थी। लेकिन रे मिस्टीरियो वर्सेस एज के बीच में एक वर्ल्ड हेवीवेट टाइटल मैच भी हो चुका है, इन दोनों के बीच में कमाल की राइवलरी भी रह चुकी है। तो कहीं ना कहीं इन तीन सुपरस्टार्स का जो रेफरेंस है वो तो एज की तरफ ही इशारा कर रहा है। जरूर अंडरटेकर और सेथ के साथ में Bray वायट और फींड की हल्की हल्की सी राइवलरी रही है, लेकिन कहीं ना कहीं एज की जो कंपैटिबिलिटी है वो ज्यादा इन तीन सुपरस्टार्स के साथ में। अच्छा, हम बात करूं कुछ एंगल्स के बारे में जो कि इंस्टेंटली ये बात कंफर्म कर देंगे कि भाई ये रेटेड आर सुपरस्टार एज ही है। मैं तीन चार एंगल दिखाता हूं आपकी स्क्रीन के सामने, आप इन फोटोज के अंदर ध्यान से देखो, आपको बैकग्राउंड वाले पोस्टर से, बॉडी के पोस्टर से साफ साफ ये नहीं पता लग रहा कि भाई ये एज है। अगर आपको एज पीछे से भी देखोगे उनके एंट्रेंस के टाइम पे भी तो सेम ऐसे ही एज लगते हैं। ऊपर से उन्होंने हेयर कट करवा ली है तो एक भी बाल भाई इधर उधर नहीं, एकदम you know चिपके हुए बाल हमें दिखाई दे रहे हैं इस वाली फोटो के अंदर। और अलग ऐसा है जो एज का हेयर कट है वो छोटे बालों वाला ही होने वाला है और एज अपने छोटे बालों वाले हेयर कट के साथ ही आते हुए नजर आएंगे। अच्छा, मैं बात करता हूँ एक और रेफरेंस के बारे में जो कि इस वाली फोटो के अंदर मैंने देखा, सुनने में हल्का सा वाहियत लगेगा लेकिन एक फोटो देख पा रहे होगे। अच्छा, इस वाली फोटो के अंदर रे मिस्टीरियो का मास्क तो है लेकिन पीछे आपको बैकग्राउंड के अंदर कुछ साइंस देखने के लिए मिल रहे होंगे जहां पर डोप वगैरह लिखा हुआ है। अब इस वाली फोटो को इंस्टेंटली देखने के बाद मेरे माइंड में एक चीज क्लिक होती है, वो होता है एज और क्रिश्चियन। अब मैं ऐसा क्यों कहना, एक फोटो आप देख पा रहे होगे एज और क्रिश्चियन की एज कटिंग एज पिप शो की। बैकग्राउंड के अंदर अगर आप देखो जो साइन आपको इस प्रोमो के अंदर लगातार दिखाई दे रहे हैं, सेम वही साइन हूबहू आपको यहां इस वीडियो पैकेज में भी दिखाई देंगे, जो कि मेरे हिसाब से कहीं ना कहीं रिलेट करता है एज और क्रिश्चियन की पूरी फ्रेंडशिप से, उनकी राइवलरी से। और लॉयल्टी और लव का मतलब अगर मैं देखूं तो कहीं ना कहीं वो भी एज और क्रिश्चियन को ही डिस्क्राइब करता है कि दोनों के बीच में काफी भाईचारा था और लॉयल्टी भी थी दोनों को लेकर। और कुल मिलाकर जो WWE है कहीं ना कहीं एज और क्रिश्चियन का भी रेफरेंस देती हुई नजर आ रही है इस वाली वीडियो से। और इससे पहले हमने क्रिश्चियन का जो you know sign है वो भी देखा था अपनी पिछली से पिछली वाली वीडियो के अंदर, जहां पर पिछले प्रोमो एयर हुआ था, तो वो कहीं ना कहीं क्रिश्चियन का वहां पे भी रेफरेंस था। और लगातार जो वॉल पर अलग अलग टैटूज वगैरह बनाया जा रहा है ये भी कहीं ना कहीं क्रिश्चियन का ही रेफरेंस है, उनकी कटिंग एज पूरे पिप शो।
का। अच्छा वैसे अगर आप देखोगे इंटरनेशनल के अंदर या फिर जीटीए जिन लोगों ने गेम खेली होगी वहां पर ऐसा आपको नॉर्मली दिखाई देता होगा, लेकिन WWE के मेथड में मेरे हिसाब से सिर्फ और सिर्फ एक क्रिश्चियन का ही रेफरेंस हो सकता है या फिर एज और क्रिश्चियन दोनों कंबाइन का। अब बात करता हूं मैं एक ईवल वाली पोस्टर के बारे में जो कि लगातार आ रहा है सामने, वो आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पर जो भाई वो पूरा करेक्टर सा बनाया गया उसके दो दांत बाहर निकले हुए हैं। तो यहाँ पर ये जो करेक्टर है कहीं ना कहीं फींड से कंपेयर किया जा रहा है। इंस्टेंटली मेरे माइंड में भी फींड ही क्लिक हुए थे, लेकिन साथ ही मैंने ये भी देखा कि अगर मैं ब्रूड से कंपेयर करूं या फिर एज से कंपेयर करूं, आपको याद होगा ब्रूड के एक और टीम में बंदे थे जिनका नाम गैंग्रेल था। अब गैंग्रेल जो है उनके अगर आप टीथ देखोगे जाके, उनके भी दो नुकीले टीथ बाहर निकले हुए हैं। I know सुनने में हल्का थोड़ा वाहियत रेफरेंस लगेगा, लेकिन भाई मुझे लगा अगर मैं ब्रूड से कंपेयर करूंगा तो कहीं ना कहीं जो गैंग्रेल है वो इस वाली चीज के अंदर शामिल होते हुए नजर आएंगे और शायद उनके करेक्टर को पोर्ट्रे करने के लिए WWE यहाँ पर इस वाली चीज को यूज करती हुई नजर आ रही है। अब इस पूरी वीडियो क्लिप को मैंने बहुत बार देखा, लेकिन अल्टीमेटली मुझे दो रेफरेंस भाई बिल्कुल भी समझ नहीं है। मुझे मतलब मैं कह रहा हूँ कंपेयर नहीं कर पाया ना मैं फींड Bray Wyatt से कंपेयर कर पा रहा ना ही द रेटेड आर सुपरस्टार से। अच्छा दो रेफरेंस से पहले फायर वाला रेफरेंस हमने देखा था भाई, जो फायर जलती हुई नजर आ रही थी और अगर आप स्लो मोशन में देखोगे उसमें एक स्कल टाइप बना हुआ आ रहा था। अब वो स्कल का एक्चुअल में क्या रेफरेंस हो सकता है, ना वो फींड से मुझे कंपेयर करता हुआ नजर आ रहा है प्रॉपरली वे में, और ना ही हमारे रेटेड आर सुपरस्टार से एज से या फिर उनकी ब्रूड वाले गिमिक से। अच्छा एक और रेफरेंस है जहां पर WWE ने दिखाया, अचानक से जो बंदा है जो कि इस वाले पूरे वीडियो पैकेज के अंदर है वो एक घड़ी लाता हुआ नजर आता है। उस घड़ी के ऊपर मैंने एकदम पॉज करके देखा, जो टाइमिंग दिखाई जा रही है एक सौ बारह के ऊपर है और एक सौ तीन से हल्की सी नीचे है। अब इस चीज का भी क्या रेफरेंस हो सकता है मेरे दिमाग से बिल्कुल भी you know आ नहीं रहा प्रॉपरली। मैंने काफी चीजों से या फिर डेट से मैच करके देखा, समर स्लैम की डेट से मैच करके देखा जब जजमेंट डे के ऊपर अटैक हुआ था या फिर एज के ऊपर अटैक किया था, वहां से कंपेयर करके देखा, ब्रूड के पूरे डेब्यू से कंपेयर करके देखा, वहां पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। Fiend Bray Wyatt के डेब्यू से कंपेयर करके देखा, वहां पे भी मुझे एज सच कोई भी ना चीज कंफर्म होती हुई नहीं नजर आई। बाकी देखो भाई एनुअल टाइम में क्या होता है, लेकिन ये थी एक हल्की सी डिटेल्ड वीडियो पूरे एज के रेफरेंस को लेकर या फिर Bray Wyatt इन सभी के रेफरेंस को लेकर, जो कि सारी चीजें हमने रिसेंटली विजनेट प्रोमो के अंदर देखी। अब देखो मुझे जहां तक लगता है ये हमारे रेटेड आर सुपरस्टार एज ही होने वाले जिनका एक बार फिर से डेब्यू होगा एक नई गिमिक के साथ में आने वाले मंडे नाइट रॉ एडिशन के अंदर। लेकिन काफी लोग क्लैरिफिकेशन कह रहे थे, तो इसलिए मुझे लगा क्यों ना एक डिटेल्ड वीडियो बना दी जाए। और एक बार फिर से मैं बता दूं, जो पूरी वीडियो मेरे ओपिनियन पे बेस है, मैंने कहीं से ना कुछ भी कोई न्यूज सोर्स वगैरह यहाँ पर नहीं लिया है, सिर्फ मेरा लगा कि भाई हाँ इसको लेकर एक डिटेल वीडियो आनी चाहिए, तो भाई बस ये वाली वीडियो आ गई। बाय the way आज की वाली वीडियो बस यहीं तक थी। अगर ये वाली वीडियो पसंद आई है तो फटाफट से कर देना नीचे वीडियो को लाइक, साथ ही में जो लोग चैनल के ऊपर न्यू है सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर देना चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को कर देना ऑन। मिलता हूं आपसे आके नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ही ज्यादा जल्दी। Till then bye bye, take care.